क्या आप जानते हैं कि Bharat ka naam India कैसे पड़ा या भारत को अब तक किन किन नामों से पुकारा जा चुका है? भिन्न भिन्न नामों से पुकारे जाने के पीछे का इतिहास क्या है? हम समझते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत प्राचीन काल से ही अपनी समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के लिए प्रसिद्ध रहा है। भारत के इतिहास में विभिन्न कालखंड में अनेक समुदायों ने इस भूखंड पर अपना वर्चस्व स्थापित किया है तथा इस देश की संस्कृति में योगदान तथा छेड़छाड़ भी की। ऐसे में इस देश को विभिन्न कालखंड में विभिन्न नामों से जाना जाता रहा है। प्राचीन काल से इस देश का इतिहास अत्यंत रोचक एवं आश्चर्यों से भरा हुआ है। भारत की सांस्कृतिक विरासत की भांति ही इस देश के नामकरण के पीछे भी समृद्ध इतिहास छिपा है। हमारे अखंड भारत को विभिन्न कालखंडों में अनेकों नामों से पुकारा जा चुका है। उनमें से सात नाम इस प्रकार से हैं: जम्बूद्वीप, भरतखंड, भारत या भारतवर्ष, आर्यावर्त, हिंदुस्तान, हिंद, इंडिया। अब हम ये समझने का प्रयास करते हैं कि इनके पुकारने के पीछे क्या कारण था। अब हम भारत को जम्बूद्वीप नाम से पुकारने के पीछे के इतिहास को समझते हैं। भारत के सबसे प्राचीन नाम की बात की जाए तो प्राचीन काल में भारत को जम्बूद्वीप के नाम से जाना जाता था। जम्बूद्वीप शब्द दो शब्दों जम्बू एवं द्वीप से मिलकर बना है, जिसका अर्थ जामुन के वृक्षों का द्वीप। प्राचीन भारतीय अपने देश को जम्बूद्वीप के नाम से संबोधित करने थे। जामुन वृक्षों की अधिकता के कारण संभवतः इस देश का नामकरण जम्बूद्वीप होना प्रतीत होता है। हालांकि वर्तमान में भी दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों में भारत के लिए जम्बूद्वीप शब्द का प्रयोग किया जाता है, जो कि संपूर्ण भारतीय उपमहाद्वीप के लिए उच्चारित होता है। भरतखंड प्राचीन काल में भारत को जम्बूद्वीप के नाम से जाना जाता था। प्राचीन भारतीय संस्कृत ग्रंथों एवं पुराणों के अनुसार जम्बूद्वीप में कुल नौ भूखंड थे, जिनमें से एक का नाम भरतखंड था। इसी आधार पर भारत को भरतखंड के नाम से भी जाना जाता रहा है। भारत या भारतवर्ष वर्तमान में हमारे देश का सबसे प्रचलित नाम भारत है, जिसका नामकरण भरत के नाम पर हुआ माना जाता है। भारत नाम को महान चक्रवर्ती सम्राट भरत के नाम से उद्भव माना जाता है, जो कि दुष्यंत एवं शकुंतला के पुत्र थे। भरत के नाम से ही भारत नाम का उद्भव माना जाता है। भारत को भारतवर्ष के नाम से भी जाना जाता है, जिसके अर्थ है भरत का देश। प्राचीन भारतीय सांस्कृतिक एवं ऋग्वैदिक ग्रंथों में भारतवर्ष के लिए आर्यावर्त शब्द का उपयोग किया गया है। प्राचीन काल में भारतवर्ष के उत्तरी भाग में आर्यों का निवास स्थान था, जिनके कारण देश का नाम आर्यावर्त पड़ा। आर्यों के द्वारा ऋग्वैदिक संस्कृति को संचालित किया गया था, जो कि भारत की प्राचीन ग्रामीण सभ्यता थी। आर्यों के निवास के कारण इसका नाम आर्यावर्त पड़ा। हिंदुस्तान मध्य सल्तनत काल एवं मुगल काल में संपूर्ण भारतवर्ष को हिंदुस्तान के नाम से जाना गया है। हिंदू शब्द की उत्पत्ति सिंधु शब्द से मानी जाती है। प्राचीन काल से ही विभिन्न विदेशी आक्रांताओं एवं व्यापारियों द्वारा भारत के उत्तर पश्चिमी भाग से भारत में प्रवेश किया गया है। वहां उन्होंने जिस नदी के दर्शन किए उसे सिंधु नदी के नाम से जाना गया है। प्राचीन ईरानवासियों द्वारा सिंधु का उच्चारण हिंदू किया गया एवं सिंधु नदी के देशवासियों को हिंदू तथा इस देश को हिंदुस्तान कहा गया। मध्यकाल से ही भारतवर्ष के लिए हिंदुस्तान यानी हिंदुओं का स्थान नाम प्रचलित हो गया। अरब भाषा में भारत के लिए हिंद शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसके नामकरण हिंदू नाम से हुआ है। प्राचीन ईरानवासी भारत को हिंदू कहते थे, जिसे कि अरबी भाषा में हिंद कहा गया। यही कारण है कि भारतवर्ष को हिंद नाम से भी जाना जाता है।
भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता को अंग्रेजी में इंडस वैली सिविलाइजेशन के नाम से जाना जाता रहा है। लैटिन भाषा में इंडस वैली सिविलाइजेशन के नाम पर भारत का नाम इंदे पड़ा, जिसे कि अंग्रेजी भाषा में इंडिया के नाम से जाना गया। इसके पश्चात अंग्रेजों के द्वारा भारत को इंडिया के नाम से पुकारा जाने लगा। भारतीय संविधान की बात करें तो भारत के लिए इंडिया एवं भारत दोनों शब्दों का प्रयोग किया गया है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में हम भारत के लोग कहकर संबोधित किया गया है। संविधान के आर्टिकल प्रथम में भारत को इंडिया that is Bharat के नाम से वर्णित किया गया है। साथियों, आपके अनुसार भारत का सर्वश्रेष्ठ नाम क्या उपयुक्त है? कमेंट के माध्यम से हमसे साझा करें। धन्यवाद।